Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूँ प्रिया। आज हम पांचवा Laddu Gopal जी के लिए Underwear बनाएंगे, नैपी बनाएंगे। ये देखिए, ये देखने में बहुत सुंदर है, इसको बनाना काफ़ी आसान है। आप इस तरह से कमर पे Laddu Gopal जी को देखिए फिट कर सकते हैं और ये बनाने में बहुत ही आसान है और काफ़ी जल्दी ये बनके तैयार भी हो जाता है। ये हमने देखिए पूरा सेट बनाया है, पोंचू का, पगड़ी का और ये नैपी का। और फ्रेंड्स, अगर आपने ये पोंचू और पगड़ी की वीडियो नहीं देखी है तो मेरे चैनल पे ये वीडियो अपलोड हो चुकी है। अगर आप देखना चाहते हैं, अपने Laddu Gopal जी के लिए बनाना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे जाके वीडियो देख सकते हैं। और आप ये नैपी नैपी देखिए किसी भी कलर में बना के तैयार कर सकते हैं। आप जिस कलर की वो ड्रेस बनाओ आप उसी कलर में ये नैपी भी बना सकते हैं और Laddu Gopal जी को पहना सकते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो साथ में बेल आइकन आता है उसको दबाइएगा। इससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगी और आप मेरी वीडियो देख पाएंगे। अगर मेरी वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है या थोड़ी बहुत भी अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। हुक नंबर है हमारा 1.75 mm। लूप बनाएंगे और धागा अच्छे से खींच लेंगे। ये देखिए लूप बन गया हमारा। छः चैन बनाएंगे। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ढीला हाथों से बनानी है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। छः चैन बनाने के बाद देखिए यहाँ पे थ्री चैन और लेनी है, वन टू थ्री। जो हमने ये थ्री चैन लिया इसको स्किप कर देंगे और जो हमारी छठी चैन है जहाँ पे हमने थंब रखा हुआ है वहाँ पे देखिए एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तीन लूपे, तीन में से दो करेंगे, दो में से एक करेंगे, ठीक है। ये हमारा डबल क्रोशिया बन गया। और जो हमने तीन की चैन स्किप करी है उसको एक डबल क्रोशिया काउंट करना है, तो दो हो गए। देखिए तीन में से दो करेंगे, दो में से एक करेंगे, इस तरह से डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो सभी चैन के अंदर से हमें एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए काउंट कर लेते हैं, one two three four five six seven, seven double crochet बन गए हमारे। अब देखिए हमें क्या करना है, थ्री चैन लेनी है, और वर्क को पलट लेंगे और देखिए सेम जगह पे एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहले चैन के अंदर से हमारे ये दो हो जाएंगे, एक तीन की चैन वाले को काउंट करना है और एक हमने अभी बनाया है नीचे। देखिए जो चैन है वो पहली चैन होती है हमारी, तो दो हो गए। बीच में जितने भी चैन है उसमें से एक एक बनाना है। लास्ट में आके हमें फिर से एक दो सॉरी दो डबल क्रोशिया बनाने हैं लास्ट वाली चैन के अंदर से। बीच में एक बनाया, फिर से एक बनाएंगे। ये देखिए दो हो गए हमारे, तीन, चार, पाँच। अब जो हमारी लास्ट वाली चैन है उसके अंदर से दो बार बनाएंगे। पांच हमने एक एक बनाए और लास्ट में आके देखिए तीसरी चैन में हुक डालेंगे, देखिए ऊपर की, और यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे एक, सेम जगह पे एक और बनाएंगे तो ये तो ये दो हो जाएंगे। ये देखिए एक स्टिच हमारा यहाँ बढ़ गया और एक हमारा यहाँ बढ़ गया। पहले हमारे पास सेवन डबल क्रोशिया थे, सेवन के ऊपर देखिए दो स्टिच हमारे बढ़ गए तो ये नौ हो गए दूसरी रो में। इस तरह की इसकी शेप बन जाएगी। ठीक है, थ्री चैन लेनी है, वर्क को पलट लेंगे। फिर देखिए पहले चैन के अंदर से एक बार और बनाएंगे तो हमारे पहले चैन के अंदर से दो हो जाएंगे और बीच में जितने भी चैन है उसमें से हमें एक एक बनाना है और फिर लास्ट में आके हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। थर्ड रो हमारी कंप्लीट हो गई। थर्ड रो में हमारे पास ग्यारह डबल क्रोशिया बने, इलेवन। फर्स्ट रो में सेवन थे, सेकंड रो में नाइन थे और थर्ड रो में इलेवन है। हर रो में हमारे दो दो स्टिच बढ़ते जाएंगे। देखिए तीन चैन ली और सेम जगह पे एक और बनाएंगे तो ये पहले चैन के अंदर से दो हो जाएंगे और सभी चैन के अंदर से बीच में से एक एक बनाना है। बीच में जितने भी चैन है उसमें से एक एक बनाएंगे और लास्ट में आके फिर से हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। फोर्थ रो कंप्लीट हो गया। फोर्थ रो में हमारे पास थर्टीन डबल क्रोशिया बने हैं, तेरह। थ्री चैन लेनी है और फिर से देखिए पहले स्टिच में एक बढ़ा देंगे, एक चैन के अंदर से दो हो गए स्टार्टिंग में और बीच में जितनी भी चैन है एक एक बनाना है और लास्ट में आके फिर से दो बनाने हैं। फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई है। One two three four five. Fifth row में हमारे पास फिफ्टीन डबल क्रोशिया बने हैं। अब देखिए थ्री चैन लेनी है और सिक्स रो में हमें कोई स्टिच बढ़ाना नहीं है। फिफ्टीन के ऊपर फिफ्टीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। तीन चैन का हमारा एक डबल क्रोशिया काउंट होगा। और देखिए अब इसके नीचे ना बना के, पहली चैन में ना बना के दूसरी चैन में बनाएंगे, क्योंकि अब हमें स्टिच बढ़ाने नहीं है। पंद्रह के ऊपर पंद्रह ही डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो सभी चैन के अंदर से एक एक बनाएंगे और लास्ट में आके भी एक बनाना है। काउंट करते हुए बनाना है फ्रेंड्स, आपको कोई स्टिच कम या ज़्यादा ना हो जाए। ठीक है, चलिए हम बना के यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे।
देखिए अब एक चैन लेके यहाँ पे हमें धागा कट करना है। ये हमारा देखिए फ्रंट का बन गया, इस तरह से ये फ्रंट वाला हिस्सा बन गया हमारा। अभी हमें बैक साइड का बनाना है। कैसे बनाएंगे देखिए, ये हमारी रॉन्ग साइड है, इस तरह से रखेंगे और यहाँ पे धागा ज्वाइन करेंगे। देखिए यहाँ पे हुक डालेंगे। नीचे हमने सेवन डबल क्रोशे से शुरुआत करी थी। देखिए one two three four five six seven. अब हमें देखिए एट डबल क्रोशे बनाने हैं। यहाँ पे धागा ज्वाइन कर देंगे। देखिए वन टू थ्री, ये हमारा एक डबल क्रोशे काउंट होगा। धागों को हम हाइड करते हुए चलेंगे और सेम जगह पे एक और बना देंगे। तो ये हमारे पहले चैन के अंदर से ही दो डबल क्रोशे हो जाएंगे। हमारा एक स्टिच यहाँ पड़ जाएगा और यहाँ पे जितनी भी चैन है उसमें से एक एक बनाना है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक लास्ट वाली चैन में बना देंगे। ये छः, छः चैन के अंदर से हमने एक एक बनाए। देखिए, और जो हमारी ये पहली चैन है उसमें से हमने दो बनाए, तो छः और दो हो जाएंगे हमारे आठ। यहाँ पे हमारे आठ डबल क्रोशे बने हैं। ठीक है, इधर की साइड हमने सेवन डबल क्रोशे बनाए थे और इधर की साइड हमने आठ डबल क्रोशे बनाए, एट। अब हमें देखिए थ्री चैन लेनी है। ये हमारा एक डबल क्रोशे काउंट होगा। वर्क को पलट लेंगे और सेम जगह पे एक और बनाएंगे पहली चैन के अंदर से, तो ये हमारे दो हो जाएंगे। अब बीच में जितनी भी चैन है उसके अंदर से हमें एक एक बनाना है और लास्ट में आके फिर से हमें दो डबल क्रोशे बनाने हैं। ठीक है, हमने फर्स्ट रो में सिर्फ एक बढ़ाया है, सेकंड रो में हम दो स्टिच बढ़ाएंगे, एक एक बनाएंगे, लास्ट में आके दो बना देंगे। सेकंड रो में हमारे पास टेन डबल क्रोशे बन गए, दस, थ्री चैन, सेम जगह पे एक और बनाएंगे, पहले चैन के अंदर से दो हो जाएंगे और बीच में एक एक बनाना है, लास्ट में आके फिर से दो डबल क्रोशे बनाने हैं। थर्ड रो कंप्लीट हो गई। थर्ड रो में हमारे पास ट्वेल्व डबल क्रोशे बने हैं।
थ्री चैन और फोर्थ रो में हमारे पास फोर्टीन डबल क्रोशिया बन जाएंगे। स्टार्टिंग में एक बढ़ा देंगे और बीच में एक एक बनाना, लास्ट में आके दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। रो हमारी कंप्लीट हो गई है, फोर्टीन डबल क्रोशिया हो गए। अब देखिए थ्री चैन लेनी है, फर्स्ट चैन के अंदर से एक और बनाएंगे तो दो हो जाएंगे, बीच में एक एक बनाना है, लास्ट में आके फिर से दो बनाने हैं। तो यहाँ ये हमारे फिफ्थ रो में सोलह डबल क्रोशिया हो जाएंगे और सोलह के ऊपर सोलह और बना देंगे एक रो, दो रो बना के कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। हमारी सिक्स रो भी कंप्लीट हो गई है। सिक्स रो में हमारे पास सिक्सटीन डबल क्रोशिया बने हैं, ठीक है। और यहाँ पे सिक्स रो में हमारे पास फिफ्टीन डबल क्रोशिया बने थे। जो हमारे फ्रंट में रहेगा वो फिफ्टीन वाला रहेगा और जो हमारे बैक साइड में रहेगा ये ये सिक्सटीन डबल क्रोशिया वाला पार्ट रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। जो ये वाला डबल क्रोशिया है उसकी तीसरी चैन में हुक को डालना है और यहाँ पे स्लिप चैन से ज्वाइन कर देंगे और एक चैन लेके धागा कट करना है। और देखिए जो हमारी ये फर्स्ट ये सबसे ऊपर वाली रो है यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे सुई धागे से। आप चाहो तो क्रोशिया से भी कर सकते हैं, मगर यहाँ पे देखिए छोटा सा वर्क है तो इसलिए सुई से करना सही रहेगा, इससे नहीं हो पाएगा अच्छे से, फिनिशिंग नहीं आएगी। तो यहाँ पे हम एक रो तक सिल देंगे, जो हमारी सिक्सटीन डबल क्रोशिया की रो है और ये वाली दोनों साइड की रो को इस तरह से सिल देंगे, ठीक है। और इधर की साइड भी इस तरह से सिल देंगे और ये हमारा लेग का पोर्शन हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से ये लेग लेग का पोर्शन खुला रहेगा, सिर्फ इतना ही सिलना है। चलिए मैं सिलने के बाद फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमने दोनों साइड से सिलाई कर दी है, कुछ इस तरह से लुक आ रहा है इसका। और देखिए जो थोड़ा सा हमारा बड़ा पार्ट था वो पीछे की साइड ही रहेगा। ये देखिए आपको इस तरह से पता चल जाएगा। जो हमने कम डबल क्रोशिया बनाए थे इधर की साइड बनाए थे। अब मैं आपको डोरी बनाना बता देती हूँ। आप चाहो तो देखिए सेम कलर की डोरी लगा सकते हैं बांधने के लिए कमर पे, या तो आप अलग कलर की डोरी भी लगा सकते हैं। मैं आपको देखिए इस तरह का ये बनाना बता देती हूँ पफ। इसमें मैं ग्रीन कलर से बना दूंगी डोरी। ये देखिए दो बनाएंगे। यहाँ पे हमें वन टू थ्री चैन लेनी है। लूप बड़ा करेंगे थोड़ा सा, ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, छोटा सा ही करना है इस तरह से। फिर तीसरी चैन में ही हुक डाल के एक बार बल लेंगे और सेम जगह पे हुक डाल के एक बार और लेंगे, ठीक है। दो बार बल लिए हमने, सारे लूप एक साथ निकालेंगे, एक चैन से लॉक करना है।
और जो हमारी पहली चैन है वहाँ पे हमें ज्वाइन करना है इस तरह से। तो एक छोटा सा ये पफ स्टिच बन जाएगा गोल में, देखिए बिल्कुल गोलाई में। और फिर इसके बाद आप चैन ले लीजिए, जितनी चैन आपको बनानी है। मैं यहाँ पे देखिए इसके अकॉर्डिंग चैन बना लूँगी। ये देखिए हमने डोरी बना के डाल दी है और देखने में बहुत ही सुंदर लग रही है Underwear. ये देखिए आप किसी भी कलर में बनाइएगा। अब मैं अपने Laddu Gopal जी को पहना के फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने अपने पाँच नंबर Laddu Gopal जी को ये पहना दिया है Underwear. मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से लुक आ रहा है। ये बिल्कुल फिट आ रहा है। ये देखिए, ये देखिए पूरे हिप्स कवर हो गए दोनों साइड के। ये देखिए पूरी थाइज यहाँ से भी कवर हो गई और यहाँ से भी कवर हो गई। ठीक है, आप भी अपने Laddu Gopal जी के लिए बना के उनको पहना सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.